हमारे सप्त ऋषियों ने भारतीय संस्कृति की आधारशिला मानव के अंदर छिपी असीमित शक्ति के आधार पर रखी थी। उन्होंने यह जाना कि मानव के भीतर वह सभी कुछ है जो कि ब्रह्मांड में है, और शायद इसीलिए यथा ब्रह्मांडे तथा पिंडे या यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे की बात कही गई। मानव ईश्वर की वो कृति है जिसमें ईश्वर की ही भांति पूर्णता है। मानव के भीतर संचारित होने वाला प्राण ही विश्वात्मा है। यह ब्रह्मांड के अणु परमाणु में व्याप्त महत शक्ति है। चराचर में व्याप्त प्राण शक्ति ही सृष्टि का मूल है। इसे ही ऋषियों ने प्राणः प्राणस्य कहा है। जिस प्रकार पेड़ की पत्तियों के हिलने से हमें आभास होता है कि हवा चल रही है, उसी प्रकार मानव के अंदर हो रहे श्वास प्रश्वास से हमें पता चलता है कि उसके शरीर में प्राण है। श्वास हमारे शरीर के अंग प्रत्यंग में अपना प्रभाव पैदा करती है। हालांकि व्यक्त होने के लिए श्वास की निर्भरता शरीर पर है, परंतु श्वास अपने आप में आश्रय विहीन और स्वतंत्र है, और यही वह शक्ति है जो प्राणियों के जीवन का मूल आधार है। हमारे सप्त ऋषियों के चिंतन का विषय भी यही था। वे सृष्टि के मूल तत्व की खोज में थे। सांस के अंदर छिपा महाविज्ञान मूल तत्व का प्रतिपादक है। ब्रह्मा के प्रश्वास से इस ब्रह्मांड का आविर्भाव हुआ। ब्रह्मा शब्द संस्कृत भाषा का शब्द है। संस्कृत भाषा ब्रह धातु का अर्थ है सांस छोड़ना, वृहत होना, फैलना, आगे पीछे होना, स्पंदित होना या विकर्षण आकर्षण होना। ब्रह्मांड का प्रारंभ उस प्रश्वास से हुआ जिसने विकर्षण आकर्षण का दोलन किया। एक ऐसी क्रिया जिसमें फैलाव खिंचाव थे। यह अनवरत विकर्षण आकर्षण इस दोलन क्रिया या जगत की नींव है। जगत शब्द का अर्थ यह भी है जो आगे पीछे स्प्रिंग की भांति दोलन क्रिया करे।
जैसे किसी तालाब में एक पत्थर फेंका जाए, जिसका पानी पूर्व में शांत एवं स्थिर था, परंतु पत्थर फेंकने के बाद जल में कंपन होता है और लहरें बनती हैं। ठीक उसी प्रकार ब्रह्मा की उच्छ्वास के पश्चात हुए कंपन से समस्त सृष्टि उत्पन्न हुई। ब्रह्मा के उच्छ्वास के पश्चात श्वास का ऊर्ध्व अधः अर्थात ऊपर नीचे होना ही प्राण का संचरण कहलाता है। इस प्राण का इस प्रकार का संचरण प्रकृति के ब्रह्मांड या असंख्य ब्रह्मांडों में हो रहा है। यही मूल प्राण की गति है। यहाँ तक कि भौतिक पदार्थों में जैसे ऊपर से निष्क्रिय लगने वाली वस्तुओं जैसे पहाड़, पत्थर, वृक्ष आदि में भी एक आकर्षण विकर्षण विद्यमान है। यही कारण है कि एक पत्थर के अंदर असंख्य अणु परमाणु एक दूसरे से चिपट कर उसे पत्थर की आकृति प्रदान करते हैं और जब इस पत्थर को तोड़ तोड़ कर उसके कणों को शत विशत करते हैं तो वह असंख्य कणों के रूप में मिट्टी जैसी आकृति धारण कर लेते हैं। यहाँ उनके टुकड़े टुकड़े कर हमने उस पत्थर को एक ऐसी विकर्षण की स्थिति में पहुंचा दिया कि वह कण मात्र रह गया। ब्रह्मा यानी आदि पुरुष या शक्ति की इस गति प्रदायता शक्ति की यह विशेषता है। इस गति का नाम प्राण है। यह हमारी अपनी श्वास में ऊपर नीचे होता रहता है। जब हम सांस लेते या छोड़ते हैं तब इस गति का अनुभव करते हैं। हमारे शरीर में यह सांस ही वह गति है जिसे हम प्राण कहते हैं। इसके निकलते ही शरीर निर्जीव हो जाता है। इस प्राण शक्ति की पकड़ बड़ी सूक्ष्मता से हमारे आदि ऋषियों ने की। एक सांस अर्थात श्वास प्रश्वास, अर्थात एक खींचती हुई सांस और एक छोड़ती हुई सांस, इन दोनों का मतलब एक सांस। इसी को अंग्रेजी भाषा में पल्स या प्राण कहते हैं। संस्कृत भाषा में स्पंदन कहते हैं। यही हमारी जान है, इसी को प्राण कहते हैं। खींचती सांस छोड़ती सांस के बिना अधूरी है, अतएव खींचती छोड़ती सांस को ही श्वास प्रश्वास कहते हैं। यही एक पूर्ण श्वास है। इस श्वास में ऋषियों ने उनचास स्पंदन देखे। यही स्पंदन जब ध्वनि रूप में सुने गए तो उनचास अक्षर बने।
यही उनचास अक्षर अर्थात जो कभी भी नष्ट नहीं होते, इन्हीं अक्षरों से संस्कृत स्पंदन वर्णमाला के उनचास अक्षर बने। इन्हीं अक्षरों से शब्द एवं शब्द समूह बने और इन्हीं से भाषा का उद्भव हुआ। परंतु ये सभी उनचास अक्षर एक सांस में अर्थात एक श्वास प्रश्वास में है। इन्हीं श्वास प्रश्वास का अनवरत आगमन से ही हमारी आयु का निर्धारण होता है। इनमें आई रुकावट ही हमारी मृत्यु है। यही देह की मृत्यु है। इस श्वास प्रश्वास में जब असंतुलन लगातार क्रमबद्ध तरीके से बढ़ता ही जाता है, तब हम बीमारी, वृद्धावस्था और अंत में मृत्यु का शिकार हो जाते हैं। इसमें संतुलन बनाए रखने को ही साधना अथवा उपाय कहते हैं। उदाहरण के तौर पर एक स्प्रिंग जब खींची जाती है तो वह अपनी पूर्ण अवस्था में पहुंचने के लिए चेष्टा करती है, परंतु यदि उस पर इतना दबाव डाल दिया जाए कि वह अपनी स्वाभाविक अवस्था में पुनः पहुंच ही ना पाए तो इस स्प्रिंग की लचक का अंत हो जाएगा, अर्थात अब वह स्प्रिंग नहीं रह जाती। ठीक उसी प्रकार हमारी श्वास प्रश्वास में स्प्रिंग की तरह की लचक जब किन्हीं कारणों से समाप्त हो जाती है तो मृत्यु हो जाती है। यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि आधुनिक भारतवर्ष में भारत के लोगों को ही भारतीय संस्कृति की मूल भित्ति की जानकारी नहीं है।